नमस्कार दोस्तों, Chart Master में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज हम बात करेंगे tradingview डॉट कॉम के एक बहुत ही बेहतरीन indicator की, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है tradingview डॉट कॉम पर और जिसको कि लक्स आल्गो ने बनाया है। तो लक्स आल्गो के मैक्सिमम जो indicator होते हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करते हैं। तो ये जो आज हम इस indicator के बारे में बात करने जा रहे हैं ये भी लक्स आल्गो द्वारा ही बनाया गया है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं यही कहूँगा कि अगर आपने चैनल को पहली बार विजिट किया है और आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, चाहे crypto या स्टॉक मार्केट या फिर Forex मार्केट, किसी भी मार्केट में आप ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं तो इस चैनल पर आपको बहुत बढ़िया बढ़िया चीज़ें सीखने को मिलने वाली है। तो मेक श्योर कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो को अभी से लाइक कर दें, क्योंकि वीडियो भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग, बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद आपके लिए होने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देखिए, ज़्यादातर सभी लोग सिंपल मूविंग एवरेज या फिर एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का इस्तेमाल करते हैं, जिसमें थोड़ा सा हमें लेट इंडिकेशन मिलता है। जब तक सिग्नल मिलता है हमें बाय या सेल का, तब तक काफ़ी ज़्यादा देर हो चुकी होती है। यानी कि मैक्सिमम जितने भी मूविंग एवरेज या एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज हम लोग यूज़ करते हैं, सभी में लैगिंग होती है। लेकिन आज हम जिस indicator के बारे में बात करने जा रहे हैं उसमें आपको बहुत ही कम लैगिंग देखने को मिलेगी। यानी कि जो सिग्नल हमें मिलेंगे वो एकदम राइट टाइम पे मिलेंगे, या जब भी सिग्नल मिलेगा तो बिल्कुल करेक्ट सिग्नल मिलेगा। इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो है, जब भी स्ट्रक्चर ब्रेक होगा तभी हमें बाय या सेल का सिग्नल मिलेगा। और एक और इसकी खास बात है कि इसमें लैगिंग कम होने के कारण हमारा जो प्रॉफिट एंड लॉस का रेशियो है वो बहुत ज़्यादा रहता है। मतलब लॉस के चांसेस बहुत ज़्यादा कम रहते हैं और प्रॉफिट के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। लेकिन बाकी अदर मूविंग एवरेज अगर हम यूज़ करते हैं, वहाँ पे जो सिग्नल मिलते हैं उससे क्या होता है, उससे हमारे लॉस के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। प्रॉफिट तो होता ही है, लेकिन अगर by chance stop loss hit होता है तो लॉस भी काफ़ी बड़ी अमाउंट में हमें हो सकता है। तो इस indicator को लेने के लिए आपको tradingview पर जाना है और tradingview में जाने के बाद आपको सिंपली indicator सेक्शन में सर्च करना है moving average converging by Lux Algo. मैं एक बार आपको सर्च करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आपको लिखना है मूविंग एवरेज। मूविंग एवरेज जब आप लिखेंगे तो बहुत सारे इंडिकेटर्स मिलेंगे। तो आपको ये लक्स अल्गो का मूविंग एवरेज कन्वर्जिंग ये सर्च करना है। इसके जो यूज़र्स हैं वो है 2634। ठीक है, इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। जब आप इसको सेलेक्ट करेंगे तो आपको कुछ इस तरह से ये indicator दिखाई देगा। ठीक है, तो आपको इसकी सेटिंग्स में जाना है और स्टाइल में जाना है और ये जो फास्ट एम ए है इसका कलर आपको वाइट कर लेना है, ओपेसिटी को बिल्कुल एकदम 100% कर लेना है।
ठीक है, इसकी थिकनेस आप बढ़ाना चाहे तो यहाँ से बढ़ा सकते हैं। अब इसके बाद ये वाली जो लाइन है इसकी भी थिकनेस आप लोग थोड़ी सी बढ़ा लीजिए और रेड वाली की भी थिकनेस थोड़ी सी बढ़ा लीजिए ताकि जो सिग्नल मिले वो बिल्कुल आपको क्लियरली दिखाई दे। तो देखिए जैसे ही यहाँ पर अगर आप शॉर्ट सेलिंग करना चाहते हैं, शॉर्ट सिग्नल आप अगर आप शॉर्ट ट्रेड लेना चाहते हैं तो जैसे ही ये वाइट लाइन यहाँ पर रेड लाइन को क्रॉस करती है तो आपको एक शॉर्ट ट्रेड मिलेगा बहुत बढ़िया और बहुत अच्छे तरीके से आप उस शॉर्ट ट्रेड में प्रॉफिट भी ले सकते हैं। कब तक आपको ट्रेड चलाना है? जब तक वापस से ये वाइट लाइन इस रेड लाइन को क्रॉस ना कर दे। ठीक है, आप चाहे कहीं भी एग्जिट कर सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड है। स्टॉप लॉस आपको कहाँ का रखना है? स्टॉप लॉस आपको जैसे ही ये कैंडल रेड इसके अंदर एंट्री करती है, जैसे ये क्रॉस ओवर होता है, तो इसकी जो पहले वाली कैंडल है या जो रिसेंट स्विंग हाई है, अगर रिसेंट स्विंग हाई थोड़ा कम है तो आप वहाँ का भी एसएल लगा सकते हैं, नहीं तो आप इसकी जो पहली कैंडल है, ये वाली कैंडल की पहली कैंडल का आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे आपका जो स्टॉप लॉस का साइज़ है वो बहुत ज़्यादा कम है, तो आप यहाँ पर अपना जो प्रॉफिट एंड लॉस का रेशियो रख सकते हैं वो रख सकते हैं, यानी कि आपका जो लॉस होगा एक रुपये का होगा, प्रॉफिट आपका होगा फाइव रुपीज़ का। ठीक है, या तो आप ये रख सकते हैं या वन टू फोर रख सकते हैं, वन टू थ्री रख सकते हैं, या जब तक ये क्रॉस ओवर नहीं होता तब तक भी आप अपने इस ट्रेड को चला सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर ये ट्रेड यहाँ पे क्रॉस ओवर हुआ, तो यहाँ पे हमारा जो प्रॉफिट एंड लॉस का रेशियो हुआ वो हो गया वन टू ट्वेल्व। एक रुपये का लॉस, अगर लॉस होता है तो एक रुपये का होगा, प्रॉफिट होगा तो बारह रुपये का होगा। इसके साथ साथ एक दूसरा indicator और है जिसका आप यूज़ कर सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से कंफर्मेशन लेने के लिए, तो वो है स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट। ये भी लक्स आल्गो का है और ये जैसा है वैसा ही आपको यूज़ करना है, कोई इसमें सेटिंग्स में आपको छेड़छाड़ नहीं करनी है। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाई देगी, वेल्स के जो बड़े ऑर्डर्स होते हैं, जो सेल ऑर्डर्स या बाइंग ऑर्डर्स होते हैं, वो कहाँ पर लगे हुए हैं। तो देखिए यहाँ पे रेड बॉक्स है, तो अगर आपको यहाँ पे कंफर्मेशन नहीं होती, अगर आपको यहाँ पे डाउट लगता है या आपको थोड़ा डर लगता है यहाँ पे ट्रेड लेने में, तो आप यहाँ पर भी शॉर्ट ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको फुल्ली कंफर्मेशन वाला ट्रेड मिलने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर शॉर्ट ट्रेड लें और यहाँ तक जब तक ये क्रॉस ओवर ना हो तब तक इसको ना छोड़ें। फिर जैसे ही प्राइस ऊपर जाता है, जैसे ही क्रॉस ओवर होता है, तो आप यहाँ पे एक लॉन्ग ट्रेड भी ले सकते हैं, लेकिन यहाँ पे फिर से एक सेल ऑर्डर का ब्लॉक है, तो यहाँ से फिर से आप शॉर्ट ले सकते हैं। तो इस indicator के साथ आप यूज़ कर सकते हैं स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट का, और अच्छे अच्छे कंफर्मेशन के साथ आप ट्रेड ले सकते हैं। सेम इसका विपरीत, आप जब लॉन्ग ट्रेड लेंगे तो लॉन्ग ट्रेड में आपको देखना है कि वाइट लाइन जैसे ही ऊपर की तरफ आए, जैसे ये बॉक्स ग्रीन हो जाए, ये लाइन ग्रीन हो जाए, तो आपको लॉन्ग ट्रेड लेना है और जो एसएल आपको रखना है वो बिल्कुल पहले वाली कैंडल के नीचे का रखना है।
ये जो पहली कैंडल है इसके नीचे का आपको एसएल रखना है और जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस का रेशियो होगा वो होगा वन टू थ्री या फिर वन टू फोर आप कर सकते हैं, या जितना भी ये ऊपर तक जाए जब तक क्रॉस ओवर ना हो तब तक भी आप इस ट्रेड को चला सकते हैं। तो इस तरीके से आप बहुत अच्छे अच्छे ट्रेड निकाल सकते हैं और सारे के सारे ट्रेड बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉफिटेबल होंगे। हो सकता है एक दो ट्रेड में आपका लॉस भी हो जाए। तो मैं आपको यही कहूँगा कि थोड़ी सी बैक टेस्टिंग करें, थोड़ा सा इस पर आप रिसर्च करें और थोड़े से एक्सपेरिमेंट करें, और जब आपको लगे कि हाँ ये जो indicator है बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहा है तो तभी आप इसमें रियल ट्रेड लें, नहीं तो उससे पहले आपको डेमो ट्रेड आपको इसके यूज़ करने चाहिए मेरे हिसाब से। अब देखिए ये अब देखिए ये पाउंड डॉलर का चार्ट है, जीबीपी और यूएस डॉलर का चार्ट है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कितने अच्छे अच्छे ट्रेड हमें यहाँ पे मिल रहे हैं लॉन्ग एंड शॉर्ट के। शॉर्ट भी हो रहा है तो काफ़ी बड़ा ट्रेड हो रहा है, लॉन्ग भी हो रहा है तो काफ़ी बड़ा ट्रेड हो रहा है। बीच बीच में मार्केट साइडवे भी है तो हल्के फुल्के स्टॉप लॉस भी आपके यहाँ पे हिट हो सकते हैं, तो उस चीज़ के लिए थोड़ा सा केयरफुल रहें। अब बात करें अगर crypto की, तो अगर हम बिटकॉइन का चार्ट देखें तो वहाँ भी आपको इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे ट्रेड्स मिलने वाले हैं। ये देखिए यहाँ पे शॉर्ट ट्रेड मिला, काफ़ी नीचे मार्केट गई, ये लॉन्ग ट्रेड मिला और यहाँ पे काफ़ी ऊपर तक मार्केट गई। ये देखिए यहाँ पे, ठीक है। तो ये crypto में भी काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करेगा और इसके लिए जो सुइटेबल टाइम फ्रेम है वो है फाइव मिनट। फाइव मिनट या फिर आप वन मिनट या मैक्सिमम फिफ्टीन मिनट का चार्ट, जो भी आपको ठीक लगे अपने हिसाब से आप यूज़ कर सकते हैं और बढ़िया प्रॉफिट आप लोग गेन कर सकते हैं। इसी के साथ अगर बात करें बैंक निफ्टी की, तो बैंक निफ्टी में भी ये indicator आपको बहुत अच्छे तरीके से सिग्नल प्रोवाइड करेगा। ये देखिए यहाँ पे क्रॉसओवर हुआ और प्राइस कितना नीचे, तो बहुत अच्छा प्रॉफिट। और यहाँ पर ये बुलिश क्रॉसओवर हुआ और देखिए यहाँ पे प्राइस कितना ऊपर। तो इस तरीके से आप बैंक निफ्टी या crypto या फिर Forex में इस indicator का यूज़ करके बहुत अच्छे अच्छे ट्रेड निकाल सकते हैं। लेकिन वही कहूँगा कि एक बार बढ़िया तरीके से बैक टेस्टिंग करें, उसके बाद रियल ट्रेड करें। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक किए बगैर मत जाना, सब्सक्राइब किए बगैर मत जाना। समय देने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।